खबर जैपुर जिले के कोटपूतली से है जहां पुलिस की कारस्तानी का एक बड़ा मामला सामने आया है जानकारी के नुसार पुलिस ने मृतक के पिता से खाली कागजों पर हस्ताक्सर करवा कर अपने आप इथाने में रिपोर्ट दर्ज कर ली जिसका पता चलने पर परीजनों ने पुलिस पर गंभीर आरोप लगाते हुए कड़ी कारवाई की मांग कर रहे है मामला दातिल गाओं का है जहां हाथसे में घायल दो यूकों में एक की मौत हो गई थी जिसका अंतिम संसकार कर परीजन मामला दर्ज करवाने प्राग पुरा थाने पहुँचे जहां अपने जवान बेटे को गवा चुके परिवार को एक जटका तब लगा जब पुलिस ने मामला दर्ज करने के लिए मना कर दिया पुलिस ने कहा कि आपने मामला दर्ज करवा दिया है जबकि परिजनों का आरोप है कि उन्होंने कोई भी मामला दर्ज नहीं करवाया है ऐसे में मृतक के परिजोनों ने मामले की उच्छे सतरीय जांच की मांग को लेकर पुलिस उपादीक्षक और अतिरिक्थ पुलिस अधिक्षक कोटपूतली को प्रारतना पत्त्र दिया है इस पर पुलिस उपदिक्षक दिनेश यादाउने कहा कि मामले की निश्पक्ष जाच होगी और दोशी के खिलाफ कड़ी कारवाई की जाएगी और उसके अनुरूप जाच की जारी निश्पक्ष जाच की जाएगी जो वास्तिक हो